सुबह की बड़ी खबर पर हम लगतार बने हुए हैं आप तक हर खबर पहुंचा रहे हैं जमुन कश्मीर में आतंक्यों ने फिर एक और सुरक्षा कर्मी को शहीद कर दिया है कल आतंक्यों ने जमुन कश्मीर के शोपिया में पुलिस कॉंस्टेबल जावेद डार को अगवा किया गया था कुछ आतंक्वादी एक सेंट्रो कार में आये और बंदुक की नोक पर कॉंस्टेबल जावेद को उठा कर ले गए कॉंस्टेबल जावेद शोपिया के पुर्व SSP शेलेंदर बिश्रा के साथ तैना थे इससे पहले आतंकी लेपनेंड उमर फयाज और राइफल मैन और अंगजेव खान को अगवा करके उनकी हत्या कर दी गई थी आतंक्यों के द्वारा और अब उन्होंने कॉंस्टेबल जावेद डार को अगवा किया और उसके बाद हत्या की कल रात जावेद को अगवा किया आतंक्यों ने सेंट्रो कार से आतंक्या आये थे और आग सुबह जावेद का शब मिला है जिमीडे समाता था खालिद हुसेन हमारे साथ एक बार फिर से जोड़ गए हैं खालिद एक बार पूरी जानकारी दीजिए किस वक्त अगवा किया गया और शब कहा मिला कैसे मिला किस हालात में मिला करीब की पात है जब ये खबर आई कि एक पुलीस कॉंस्टिबल जावेद दार जिसको वहिल गाउं शिपियन में जो पड़ता जहांके वो रहने वाले थे वहां बाहर जब अपने गार के बाहर एक मेडिकल शाप पे थे तो तब चैंट्र गार में कुछ बंदुग बरदा तलाशी शुरूर कर दी गई नाकापती की गई लेकिन कुछी देर बाद उनकी पिक्चर भी वाइरल हुई जिसमें लगा कि इन गुन्ट्रोगेट्टिया की जा रहा है और उसके पाद तलाशी अद्यान राद बार चलता रहा लेकिन साफ़का नहीं थी आज सुबा वहिल के दूब अगर हम करीम बात करें तो माली पुरा जो इलाका है कुलगाम का जो बॉर्डर डिस्टिक्ट है मुशिपिन और कुलगाम का बॉर्डर लाइन है वहां पर उनका शाव मिला जिसके बाद शाव को सिथानिया लोगों ने वहां पर देखा सुबस और उने पुलीस क को इतला की पुलीस वहां पर पहुंची और हमने शाव को अपने वील में ले लिया और लेगल फॉल्डर बर्टी शुरू कर दी गई है पर इस पारे में दूचित कर दिया गया है और अब लेगल फॉल्डर बर्टी इसके बाद शाव जो है वहां दे दिया जाएगा उनका और उसके बाद जो केस रेजिटर हुआ उस पर कारवाई आगी होगी इस संदेशी जहां पर किन्यापिन हुई थी वहां पर जो लोग खड़े थे उनको टाटोला जाएगा उनसे बात की जाएगी जिस गाडी की बात की जा रही है उसके नंबर को देखा जाएगा उसकी र इस सारे मामले को जो है सुरक्षा एजन्सिया इस पर कारवाई कर रही है जी जी खालिद आप हमारे साथ रहे एक रिपोर्ट अपने दर्शकों को दिखा देते हैं इस पूरे मामले को लेकर पुर्हान गैंग को देजभक्त मुसल्मानों ने मिलकर खत्म किया था यही वज़य है कि अब कश्मीर में आतंगवादियों के निशाने पर हैं इस्तानिय लोग जो सेना और पुलिस में शामिल होकर देश को आतंगवाद से छुटकारा दिलाना चाहते हैं दस मई 2017 को आतंगवादियों ने शोपिया में लेफनेंट उमर फयास की हत्या कर दी थी उमर फयास शोपिया में एक शादी में शामिल होने गए थे नौ और दस मई की राद आतंगवादियों ने उमर फयास को अगवा किया आतंग वादियों ने उन्हें पहले बुहित्रा से पीटा बाद में हत्या की गुलगाम के रहने वाले उमर 2016 में सेना में शामिल हुए थे आतंग वादिय अब कश्मीर के सच से डरे हुए हैं जम्मु कश्मीर कुल्स के जाबाज अफसर फिरोज एहमदडार को भी आतंग वादियों ने मारा था 16 जून 2017 को आतंग वादियों ने इंस्पेक्टर फिरोज एहमदडार की हत्या की आतंग्यों ने फिरोज एहमदडार की गाड़ी पर हमला किया था इसके बाद हमला हुआ श्रीनगर के बीच ओ बीच जब DSP I.U. पंडित की पीट पीट कर हत्या कर दी गई 22 जून 2017 को रमजान के दौरान DSP I.U. पंडित को धीड ने घेर लिया वो श्रीनगर के नौहट्टा में जामिया मज़ित के बाहर तैनात थे और अलगावादियों के उकसावे पर भीड ने अईू पंडित को पीट पीट कर मार डाला वहीं आतंगवादी समीर टाइगर के एंकाउंटर में शामिल रहे 44 राश्ची रैफल्स के जवान औरंग जेब की भी आतंकियों ने अगवा करके हत्या की थी वो पुँच के रहने वाले थी 14 जून 2018 को आतंकियों ने रैफल्मैन औरंग जेब को शोपिया से अगवा किया और बाद में उनको मार डा जब औरंग जेब का पार्थिव शरीद उनके घर पुँच पहुचा था तब उनको शर्धांजली देने पहुचे लोगों की भीड़ देखकर आतंगवादी घबरा गए होंगे ये कश्मीर की ताकत है जो हिंदुस्तान के साथ है शहीद औरंग जेब का शव पुलवामा में मिला था औरंग जेब की शहादत इक्लीमत खुद आर्मी चीफ जनरल विपिन रावत ने समझाई जब उनके घर पुच गए उनके परिवास से मिल कर बताया कि पूरी सेना पूरे देश को औरंग जेब की शहादत पर नाज है इसके बाद रक्षा मंत्री निर्मला सीता रमन भी औरंग जेब के घर गई थी साफ है कि अब आतंगवादी कश्मीरियों को मिल रहा सरकार का साथ देखकर परिशान है वो सॉफ्ट टार्गेट पर हमला कर रहे हैं यानि उन नौजवानों पर हमला कर रहे हैं जो स्थानी है और भारती सीना के साथ ब्यो रिपोर्ट जी मीडिया जी मीडिया सब बादाता कृष्ण मोहन मिश्रामार साथ जड़गा हैं सिधर उनका रोख करते हैं विद्य सवाल दोराएंगे एक और सुरक्षा करमी को अगवा कर और ठीक उसी तरीके से जैसे औरंगजेब की हत्या की गई थी इस सुरक्षा करमी की भी हत्या कर दी गई है जावेद की जहां भी जो ख़बर आ रही है उससे तो जिस चीज की आशंगा थी उससा भी तो कि जब कल रात को अपरण हुआ था तब इस चीज की आशंगा हो रही थी क्रिश्णमों ना ऐसा लग रहा है जैसे आतंक्यू ने अपनी स्टेटिजी बदल दी है और आब सीधे मुकाबला नहीं करके सुरक्षा कर्मियों को अगवा करना उनकी उत्ते करना और इस तरह अगर जाय किया है तो इसके हे अट्यख पर ने क्रूज ओ до खीघीा इसलिए बड़े इस्ट्रिक्ट इस्ट्रक्शागर्मी चुट्टी पर घर जाएंगे लेकिन सेना के लिए तो ये कुछ अद्दक मुम्किन विबादा पुलिस के लिए बहुत मुश्किल होता है पुलिस वाले उसी इलाके में हमेशा रहते हैं उनको पहचाना या सकता है प्रिश्न मौन मैं आपको रोक रहा हूँ बीजेपी नेता रविंद रहना हमारे साथ जुडगाया है और बहुत सारे आतंगवादियों को मौत के घाट उतार दिया गया है वहीं कहीं ने कहीं एक शड़ेंतर और साजिश के ताह जावेद जार जो जमो किश्मीर पुलिस के बेक भादल जावान थे हमारे उनको किडनाप किया गया और जिस तरीके से उनकी हत्या की गई बहुत ही मिंदनी है और दुख़द है लेकिन यह जो सेना के ओपरेशन और पुलिस के ओपरेशन जाइंट ओपरेशन के शमीर घाटी में खासकर शौपियान में चल रहे है यह रुकने वाले नहीं है और यह घटना इस घटना के बार और कला प्रहा आतंगवादियों के उपर करेंगे यह घटना आतंगवादियों के लिए काल बन कराएगी और आतंगवादियों को किसी कीवट पर भी जिन्दा ने रहने दिये जाएगा कभी कभी जब सियासी तोर पर एक डिसीजन लिया जाता है रविंद रहना कि हम एद के दौरान, हम नमाज के दौरान, हम फ़लाना डेट से फ़लाना डेट तक गोली नहीं चलाएंगे आतंकियों को नहीं मारेंगे आतंकियों के खिलाब कोई आपरेशन नहीं करेंगे और उसका फाइदा उठा लेते हैं आतंकी देखिए एक प्रयास हावेशा रहता है कि जमू कश्मीर के अंदर कासकार कश्मीर घादी के अंदर शांती भाली पर क्रिया ठीक ही जाए शांती बनाई जाए कानून रवस्ता ठीक ही जाए और आम जन्मानस जो है कश्मीर का आम कश्मीर की जनता तो हिंदुस्तान के साथ है ये चंद जो किराय के एक कुछ ये मिस्क्रियंट्स है जो पाकिस् इशारू पर नाचते हैं जिनोंने दुकाने सजा के रखी हैं इनको भी एक्सपोज करना है आम जंता तो हिंदुस्तान के साथ है आम जंता इद के दिन नमाज अदा करें तिहार बनाए इसके लिए केंदर सरकार की ताहल थी लेकिन आतंक वादियों की कमर तोड़ना आतंक व कि लंका के राक्षत हैं इनका हुद करना हमारे लिए अनिवारे और हम इन सब का फट करेंगे इनको छोड़े के नहीं सरकार में रहते हुए कुछ बड़े फैसले अगर आप लोग जम्मू कश्मीर में कर लेते तो शायद यह दिन नहीं देखना पड़ता देखिए जब कुछ प्रक्षानियां थी अगर बीजेपी की अपनी फुल्फनेट फरकार होती तो हमको यह शायद दिन नहीं देखने पड़ते हैं इसलिए तो हमको गवर्लरू लगाना पूरा आपी जम्मू कश्मीर में सब्ता में अगले असेंब्ली एलेक्शन को तीन साल बचे हैं त तो क्या लोगी इस बात के इतजार करें कि सेंटर में जम्मू कश्मीर में भी आपकी सरकार आये पूर्ण बहुमत में तो जाके आतंकियों का सफाया होगा मैं आपको गरंटी देता हूँ कि जब से यहां राज्यपाल शासन लगा है पिछले देर महीने से कश्मीर गाती के अंदर पत्तरबाद की घटनाएं हो आतंकी घटनाओं में बहुत हद तक कमी आई है अगरेंटी देने की बात कर रहे हैं गैरेंटी तो आप तब भी दे रहे थे जब पीडिपी के साद सरकार बना रहे थे लोग विरूद कर रहे थे, लोग कह रहे थे PDP के साथ आपका गडबंदन हो नहीं सकता, आप जिस गडबंदन के साथ सरकार चलाना चाहते थे, वो विफल हो जाएगा, लेकिन आप तब भी चले गए, उसमक्त भी गैरेंटी थी, वो गैरेंटी तो फेल हो गई आपकी, उस दोर के अंदर भी कश्वीर घाटी के अंदर 619 आतंकवादियों को मोट के घाट उकार गया था, जब कश्वीर से काई नहुतारा था क्या? हमाले लिए काम करना और असान है, और इस दोर के अंदर आप देखेंगे, हाला कि ये जावेद आमसडार, जिनकी हत्या कर दी गई बहुत भी मिंदरी है, दुखर है, लेकिन जावेद आमसडार साहब के काईलों को जल्ब मोट के घाट उतार दिया जाएगा, ये बच नही हैं, जिए हाँ, वो मुल्ता उस खित के रहने वाले हैं और घर गे थे, हलांकि एक स्क्योर्टी अलर्ट है, कि उस खित के रहने वाले क्योंकि वह वहां बहुत सारी गतिविदिया आतंगवादियों की चलती है, और छित के रात के अंदेरे में इस वकार की वो कभी कबार अपना जो शर्यंत करते हैं, उसमें वो घृफल होगे, बहुती दुखर रहां नहीं होना चाहिए था, आमको इसका भरी दुख है, लेकिन सूद समेथ, सूद समेथ हम आतंगवादियों से इसका बढ़र लेंगे, छोड़ेंगे नहीं को. वो सेना का काम है, वो सेना कर लेती है, लेकिन राजनितिक मंशा जो दिखाई देती है, बीच बीच में आप लोग जिस तरीके डिसीजन लेते हैं, और पीडिपी जैसे एक पार्टी के साथ गड़बंधन कर लेते हैं, वादा करते हैं कि हम मजबूत सरकार देंगे, आतंक अब लोग इस सियासी बयान बाजी से तंग आ चुके हैं, और लोग चाहते हैं कि अब एक पूरे का पूरा ऐसा एक्शन हो जो दिखाई दे और लगे कि आतंक्यों का सफाया पूरी तरीके से कश्मिर से होने की तैयारी पूरी हो गई है, और आतंक्यों को अब यहां से हटा कर हमारी सेना और हमारी सरकार की मंशा यह है कि दम लेंगे, खालिद उसे नमर साथ ज अब उसका पूर्स मॉर्टम होगा, वाकी लेगल फॉर्मल्टीस होगी और उसके बाद उस शर्व को जो है सूम दिया जाएगा परीजनों को इनको बीतला कर दी गई है, और उसके बाद जो केस रिज्टर हुआ है, जिन ताराओं में रिज्टर हुआ है, उस पर जो है एक फ्यूचर स्टेज्डी बना जाएगी और उस पर कारवाई होगी, तमाम उन ताट्वों को टटोला जाएगा, जो इस केसे जुड़ी है, जिसकी टैपिंग से लेकर हत्या तक कि जितने भी केस ताट्वों है, उनको टटोला जाएगा, उन पर काम किया जाएगा, और उसके मनशा थी कितना पिंगी, और ऐसा क्यूं हो आगर सोपीज कोई डिये गए है, स्क्यारिटी फॉर्स को कि वो कैसे अपने गरूं में रहें, कैसे निकलें, कैसे चलें, जब छुटी पे हो, वो पहले से ही जारी कर दिया गया है, तमाम स्क्यारिटी विंग्स की तरफ से चाह सामने आई थी, सेना ने क्लियर कट इंस्ट्रक्शन दिये थे कि किसी भी प्राइवेट वीकल को बोर्ड नहीं किया जाएगा, विदाउट सेक्यारिटी कैम्स से बाहर नहीं निकला जाएगा, ये सब बातें पहले भी, मुकश्मीर प्लीस अपने जवानों को भी बोल चु तो इन लोगों पो और प्रिश्राइज किया जाएगा कि वो उन एस्ट्रपीस को पूरी डाटरन स्प्रिट में फालो करें, ताकि इन गात वीदियों को रोका जा सकें, क्यूंकि अगर खुले आम आप निकलते हैं इन आलाकों में जो वनरबल है तो ऐसी गट्राइग दक्षिन कश्मीर के शोपिया में तैनाद जावेड डार को उनके घर से बाहर से अगवा किया गया, कुछ आतंग की एक सेंट्रो कार में बैटकर आये थे, बंदू की नोकपत कॉंस्टिबल जावेड को उठा कर ले गए, कॉंस्टिबल जावेड शोपिया के पुर्व, SSP जावेड के साथ तैनाद थे, इससे पहले आतंगवादी लेटनेंड उमर फयाज और राइफलमेन और रंगजेब खान को अगवा करके उनके हत्या कर दी गई थी, और अब कॉंस्टिबल जावेड डार की हत्या की गई है, ठीक उसी तरीके से जैसे इससे पहले दो सुरक् अब एक बार फिर से आतंग्यों ने ठीक उसी तरीके से साज़िश को अंजाम दिया है, आतंग्यों ने जावेड को उनके घर के पास से अगवा किया, जावेड घर के पास ही एक दुकान में कुछ सामान लेने के लिए गए हुए थे, रात का वक्त था और आतंग के एक सें मरसा जुड़ गए हैं, खालिद डेड बाडी, अब क्या पुलिस अपने कबजे में लेकर और आगी की जो प्रक्रिया होती है, वो शुरू कर चुकी है? इसके बाद इनको हैंडवर किया जाएगा लाइस लास राइस के लिए पर इजनों को, और जो केस सर्च होगा उनके दारहें एड हो जागी, तो उनके तल तक अफरंग केस आज हद्या कर चेस है, और अब हद्या की दारह भी उसमें एड होगी, और फिर उन तमाम दारह उन की जाती है, क्या कर जो यह लोग है, नही कि मैप वाइर पहस्चाना जाएगा, को सब्सक्राइब के जाएने इनको सब्सक्राइब, तो इस्ब आपदे की जाएं कि फिल्हाल लेकिन इंचल स्टेज है अभी बाडी को रिकवर किया गया है, लेगल फॉर्मिल्टीज हो रही है, हालाए कि कल शाम से करन करके इसमेज किया गया था और खलाशिया ब्यान भी शुरू किया गया था राद पर चला लेकि उसमें कोई सफलता नहीं मेली सुरक्षा करनी, उनको इन अलागों में बता ही रही है, कि वो जब तर जाते हैं चुटियों के कैसे रहना है, कैसे मोमेंट करनी है, वो उन सब बातों को अब सुरक्षा एजन्सिया जो है सकती से जम्वानों को बताएंगे, कि वो उनको उबे करने ताकि ऐसी रखना है, होई न पाए और एज जो है लू कि न अको इन सकेंजी.